जानी मानी एक्ट्रेस aruna irani ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि उनके अफेयर की खबरों ने उनका करियर खराब कर दिया था। बॉलीवुड एक्ट्रेस aruna irani की गिनती 80-90 के दशक की दिग्गज अभिनेत्रियों में की जाती है। अरुणा ने एक से बढ़कर एक दमदार फिल्मों में काम किया और अपनी अदाकारी से दर्शकों के दिलों में अपनी अलग जगह बनाई। अरुणा को उनके नेगेटिव किरदारों के लिए जाना जाता है। उन्होंने फिल्मों में खलनायिका, हीरोइन व चरित्र अभिनेत्री के रूप में लंबे समय तक शानदार काम किया है। शानदार एक्ट्रेस होने के साथ साथ वो एक बेहतरीन डांसर भी थी, लेकिन एक्ट्रेस की एक गलती उनके करियर पर भारी पड़ गई और उनका शानदार करियर फ्लॉप हो गया। एक्ट्रेस ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि mehmood संग उनकी अफेयर की खबरों ने उनका फिल्मी करियर बर्बाद कर दिया। फिल्म फेयर से बातचीत करते हुए aruna irani ने कहा था कि mehmood अच्छे आदमी थे, मैंने गलतियां की, लेकिन अब यह सब अतीत की बात है। शायद वे मेरे लायक नहीं थे या मैं उनके लायक नहीं थी, भगवान जाने। हाँ, मेरी उनके साथ दोस्ती थी, मैं उनकी काफ़ी करीबी दोस्त थी। आज इसे मोह दोस्ती या कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन हमारी कभी शादी नहीं हुई थी, ना ही हम प्यार में थे। अगर हम होते तो हमारा रिश्ता कायम रहता। प्यार कभी ख़त्म नहीं होता, यह हमेशा के लिए होता है। जैसा कि मैंने कहा कि मैंने अतीत को अलविदा कह दिया है। एक्ट्रेस ने आगे कहा कि लोगों ने हमारे रिश्ते को गलत समझा और शायद सोचने लगे कि हम शादीशुदा हैं। मुझे विश्वास था कि mehmood मुझे काम नहीं करने देंगे। हमने साथ में कई फिल्मों में काम किया। मैं उस समय उस उम्र में थी जब अट्रैक्शन होता है। मैं अपने आपे से बाहर हो गई। लोग हमारे बारे में लिख रहे थे, बातें हो रही थी। मैंने कभी इस पर सफाई नहीं दी। मैंने मान लिया था कि मीडिया कहानी के मेरे पक्ष के लिए मेरे पास आएगा। मुझे उस समय बात ना करने का अफसोस है। मेरी चुप्पी ने मेरे करियर को नुकसान पहुंचाया। कारवां के बाद मुझे दो साल तक कोई काम नहीं मिला क्योंकि कुछ लोगों को गलतफहमी हो गई थी कि उन्होंने और mehmood ने शादी कर ली है। वह अपनी अदाओं से आग लगाने में माहिर रही। उनकी अदाकारी की दुनिया तो दीवानी आज भी है। बात हो रही है aruna irani की। chadti jawani meri chaal mastani गाने से आज भी लोगों को झूमने पर मजबूर करने वाली aruna irani ने वैसे तो अपने करियर में अक्सर खलनायिका के किरदार निभाए। 18 अगस्त 1946 के दिन मुंबई में जन्मी aruna irani बड़े पर्दे पर वैम्प बनकर भी चैम्प साबित हुई। आपको उनकी ज़िंदगी के चंद किस्सों के बारे में रूबरू करा रहे हैं। मुंबई में रहने वाले फरीदून ईरानी की बेटी अरुणा ने सिनेमा की दुनिया में पहला कदम उस वक्त रख दिया था जब वह महज 15 साल की थी। दरअसल परिवार को आर्थिक तंगी से आज़ादी दिलाने के लिए aruna irani ने यह कदम उठाया था।
उस वक्त उन्हें फिल्मों में छोटे मोटे किरदार मिल जाते थे। साल 1961 के दौरान रिलीज हुई फिल्म गंगा जमुना में चाइल्ड आर्टिस्ट का किरदार निभाकर aruna irani को वह पहचान मिली कि उन्हें फिल्मों में धड़ाधड़ काम मिलने लगा। साथ ही वह अच्छे खासे पैसे भी कमाने लगी। साल उन्नीस सौ चौरासी के दौरान रिलीज हुई फिल्म पेट प्यार और पाप के लिए अरुणा ईरानी को बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला था। इसके बाद वह हिंदी सिनेमा की मशहूर कैबरे डांसर बन गई। वहीं कई फिल्मों में उन्होंने हीरोइन का किरदार निभाया, लेकिन अक्सर वह विलेन के किरदार में नजर आई। इनमें वह ज़्यादातर सौतेली मां और खड़ूस सास के रूप में दिखी। हालांकि वैम्प बनकर भी अरुणा ईरानी चैंपियन साबित हुई। अपने करियर में वह 500 से भी ज़्यादा फिल्मों में काम कर चुकी है। फिल्मों के अलावा अरुणा ने मैं लक्ष्मी तेरे आंगन की, देखा एक ख्वाब, परिचय नई जिंदगी के सपनों का और झांसी की रानी आदि टीवी शो में भी अपना अभिनय का जलवा दिखाया। बता दें कि अरुणा ईरानी ने 40 साल की उम्र के बाद फिल्म निर्देशक कुक्कू कोहली को अपना हमसफर बनाया। उस वक्त कुक्कू कोहली पहले से शादीशुदा थे, लेकिन अरुणा ईरानी की मोहब्बत में उन्होंने दूसरी शादी कर ली। कहा जाता है कि फिल्मों के सेट पर अरुणा ईरानी और कुक्कू कोहली के बीच काफ़ी लड़ाई होती थी, लेकिन धीरे धीरे ये लड़ाई प्यार में तब्दील हो गई। शादी के बाद अरुणा ईरानी मां नहीं बनने का फैसला कर लिया था। अरुणा ईरानी हिंदी सिनेमा की उन दिग्गज अभिनेत्रियों में से एक है जो अपने किरदार में इस कदर ढल जाती है कि मानो वह किरदार उन्हीं के लिए लिखा गया हो। अरुणा ने अपनी दमदार अदाकारी से दर्शकों के दिल में जगह बनाई और, और उन्होंने फिल्मों में एक से बढ़कर एक कई तरह के रोल निभाकर दर्शकों को खास मनोरंजन किया। उन्होंने बड़े पर्दे से लेकर छोटे पर्दे तक अपने अभिनय का जलवा दिखाया। उन्होंने फिल्मों में खलनायिका, हीरोइन व चरित्र अभिनेत्री के रूप में लंबे समय तक शानदार काम किया है। अभिनेत्री के खलनायिका के किरदार में उन्हें खास पहचान दिलाई। अरुणा ईरानी का जन्म 18 अगस्त 1946 को मुंबई में हुआ था। अरुणा ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत बाल कलाकार के रूप में महज 9 साल की उम्र में कर दी थी। तब उन्होंने साल 1961 में दिलीप कुमार की फिल्म गंगा जमुना से की थी। गंगा जमुना के हीरो दिलीप कुमार अरुणा ईरानी के अभिनय से काफ़ी खुश हुए और उनकी खूब सराहना भी की थी। मुख्य अभिनेत्री के तौर पर अरुणा ईरानी पहली बार साल 1971 में आई फिल्म कारवां में काम किया था। इसके बाद उन्हें mehmood की फिल्म बॉम्बे टू गोवा में देखा गया। इस फिल्म में उनके साथ अमिताभ बच्चन मुख्य भूमिका में थे। ये फिल्म हिट साबित हुई। इसके बाद अरुणा ईरानी ने mehmood के साथ कई फिल्मों में काम किया, जिसे दर्शकों ने खूब पसंद भी किया। सात फिल्में करने के बाद दोनों के बीच प्यार पनप उठा था। बॉलीवुड बॉलीवुड की गलियों में अरुणा और मोहम्मद के बीच प्यार के चर्चे थे। खबरें तो यहाँ तक फैल गई थी कि दोनों ने शादी कर ली है। मोहम्मद के साथ अपने रिश्ते के बारे में बात करते हुए अरुणा ईरानी ने एक इंटरव्यू में बताया था कि फिल्म कारवां के बाद उन्हें दो साल तक कोई काम नहीं मिला। कारवां और बॉम्बे टू गोवा काफ़ी हिट साबित हुई। ये दोनों फिल्में लगभग एक समय आसपास ही रिलीज हुई थी, लेकिन कुछ लोगों को गलतफहमी हो गई थी कि उन्होंने और mehmood ने शादी कर ली है।
इस दौरान अभिनेत्री ने सार्वजनिक तौर पर सामने आकर लोगों को समझाने की कोशिश भी नहीं की। इसके बाद उन्हें तीन साल तक बेरोजगार रहना पड़ा। हालांकि एक बार फिर उनका करियर पटरी पर आया जब राज कपूर ने उन्हें फ़ोन किया और बॉबी फिल्म में रोल ऑफर किया और उन्होंने बॉबी में काम करने के लिए तुरंत हाँ कह दिया। और किस्मत की बात है कि बॉबी भी ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। इस फिल्म के बाद अरुणा सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ती गई। अभिनेत्री के पास कई तरह के रोल आए और उन्होंने सभी किरदार में खुद को फिट किया। अभिनेत्री ने कभी भी किसी रोल के लिए मना नहीं किया, चाहे वह खलनायिका का हो या सपोर्टिंग रोल, उन्होंने सभी किरदार में खुद को साबित किया। aruna Irani ने अपने करियर में लगभग 500 से भी ज़्यादा फिल्मों में काम किया है। शुरुआत में सुपरहिट फिल्म देने के बावजूद उन्हें संघर्ष करना पड़ा। इस बारे में बात करते हुए अभिनेत्री ने बताया था कि लोगों ने सोच लिया था कि मोहम्मद और उनकी शादी होगी, कोई भी उनके पास फिल्म का ऑफर लेकर नहीं आता था। इसके अलावा अरुणा ने मोहम्मद के बारे में बात करते हुए कहा कि मुझे खुशी है कि mehmood ने मेरा करियर बनाया। उन्होंने मुझे एक्टिंग, कॉमेडी, टाइमिंग के बारे में बहुत कुछ सिखाया। हम दोस्त से बढ़कर थे। फिल्मों में अपनी ग्रे शेड कैरेक्टर लिए जानी जाने वाली यह एक्ट्रेस अपनी निजी ज़िंदगी को काफ़ी प्राइवेट रखती है। उन्होंने कभी भी अपनी निजी ज़िंदगी के बारे में मीडिया से बात नहीं की, लेकिन एक्ट्रेस ने कुछ साल पहले अपने पति फिल्म निर्माता कुकू कोहली के साथ अपने रिश्तों के बारे में कई राज खोले। अरुणा ने कहा कि जब वह कुकू से पहली बार मिली तब उन्हें नहीं पता था कि कुकू की शादी हो चुकी है और उनके बच्चे भी हैं। फिल्म निर्माता कुकू कोहली और aruna Irani ने साल 1990 में शादी की थी। aruna Irani की शादीशुदा जिंदगी काफ़ी उतार चढ़ाव से भरी रही है। एक मीडिया पोर्टल्स को दिए एक इंटरव्यू में अपनी पहली मुलाकात को याद करते हुए अरुणा बताती है कि हम एक दूसरे से एक फिल्म के दौरान मिले थे। उस दौरान हमने साथ काम किया। कुकू बाकी सभी एक्ट्रेस को तब तक इंतजार करवाते थे जब तक कि धर्मेंद्र शूटिंग पर नहीं आ जाते थे और काम शुरू नहीं किया जाता था। मुझे उन पर बहुत गुस्सा आता था क्योंकि मैं उस समय कुछ और फिल्मों में भी काम कर रही थी। अरुणा ने कहा था कि हमारे रिश्ते की शुरुआत ही गुस्सा और नफरत से भरी हुई थी। मैं उनसे बहुत परेशान हो जाती थी और वह मुझे दिलासा देते थे। उस चक्कर में मैं कैसे उनके प्यार में पड़ गई मुझे समझ नहीं आया। उन्होंने बताया कि वे कभी भी अपने रिश्ते के बारे में बात नहीं करना चाहती थी क्योंकि कुकू पहले से ही शादीशुदा थे और उनकी बेटियां थीं। अरुणा का कहना था कि कुकू कोहली कभी भी उनसे अपनी शादी का जिक्र नहीं किया करते थे। शायद यही वजह थी कि उन्हें उनसे प्यार हो गया था। अगर उन्हें पता होता कि कुकू पहले से शादीशुदा है तो वह उनसे प्यार में कभी नहीं पड़ती। अब वो इसके बारे में बात कर रही है क्योंकि उनकी पहली पत्नी का कुछ महीने पहले निधन हो गया है।
एक्टिंग करियर की बात करें तो अरुणा ईरानी ने 500 से भी अधिक फिल्मों और कई टेलीविज़न शो में अभिनय किया हुआ है। 1961 की गंगा जमुना में एक बाल कलाकार के रूप में अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत की। उस समय उनकी उम्र महज 9 साल थी। इस फिल्म में उन्होंने हीरोइन आजरा के बचपन का रोल किया था और हेमंत कुमार के मशहूर गीत इंसाफ की डगर पे बच्चों दिखाओ चल के मैं अपने गुरुजी के साथ गा रहे बच्चों में अरुणा भी शामिल थी। अरुणा ईरानी ने एक इंटरव्यू में बताया था कि उन्होंने डॉक्टर से बात करने के बाद यह फैसला लिया था कि वो मां नहीं बनेगी। उन्होंने बताया था कि डॉक्टर ने उन्हें कहा था, यह सही है कि आपने शादी की, आपको साथी की ज़रूरत है, लेकिन आपके और बच्चे के बीच जनरेशन गैप बहुत ज़्यादा हो जाएगा। एक्ट्रेस ने कहा कि मुझे लगता है कि डॉक्टर ने सही कहा था, मैं और मेरा बच्चा एक दूसरे को घुटन महसूस करवाते। तो अरुणा ईरानी का जन्म एक गरीब परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम फरीदुद्दीन ईरानी था, जो एक ड्रामा कंपनी चलाते थे। उनकी माँ भी एक एक्ट्रेस थी। अरुणा आठ भाई बहनों में सबसे बड़ी थी। जब अरुणा ईरानी का जन्म हुआ तो उनके पिता को इस बात का दुख था कि उनके यहाँ लड़का पैदा नहीं हुआ। लड़का होता तो बड़ा होकर परिवार की जिम्मेदारी उठाने में मेरा हाथ बटाता। जब अरुणा थोड़ी बड़ी हुई तो इस बात का उन्हें पता चला तो कहीं ना कहीं अरुणा के दिल में यह बात घर कर गई और बचपन से ही उन्होंने अपने पिता की हर बात माननी शुरू कर दी। अरुणा ईरानी पढ़ाई में बहुत अच्छी थी और डॉक्टर बनना चाहती थी, लेकिन उनके पिता का मानना था कि लड़कियां अपने नाम का साइन कर ले उतनी ही पढ़ाई काफ़ी है। इसी वजह से छठी क्लास के बाद अरुणा का स्कूल जाना बंद करवा दिया। पिता का हाथ बटाने के लिए अरुणा ने बाल कलाकार के रूप में फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया। उन्हें जैसे भी किरदार मिलते रहे वो निभाती रहीं। पिता के देहांत से लगभग एक महीना पहले जब अरुणा ईरानी ने अपने पैसों से नौ हज़ार रुपये में फ्रिएट कार खरीदी तो उनके पिता की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। अरुणा के पिता घंटों तक अपनी बालकनी से बेटी अरुणा की कार को देखते और रोते रहते थे। तब जाकर उनके मन में पछतावा हुआ कि क्यों मैंने कहा था कि मेरे घर पहली संतान बेटा होती। मेरी अरुणा कई बेटों पर अकेली भारी है। अरुणा ईरानी ने अपनी मेहनत से साबित कर दिया कि उनकी जैसी बेटी जिस घर में हो उस घर के पिता को चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है।